मेरे बच्चे, अगर अभी तुम कठिन समय देख रहे हो तो भविष्य में दुगने अच्छे दिन दिखाऊँगा। तुम्हारे साईं का ये वादा है। मुझे तुम पर गर्व है बच्चे। इतने दुख में भी तुमने अपना विश्वास बनाए रखा, रोते भी रहे पर मुझसे प्यार भी करते रहे। मैं तुम्हें रोते हुए नहीं देख सकता। तुम मुझसे पूछते हो ना बाबा, मेरी ज़िंदगी में इतने दुख क्यों आए? मेरे बच्चे, मेरे पास पहुंचने का ये एक रास्ता है। इस रास्ते पर तुम्हें आंधी और तूफानों का भी सामना करना पड़ेगा, पर मेरे बच्चे हिम्मत मत हारना। इन आंधी और तूफानों को पार करते हुए जब तुम मेरे पास पहुंचोगे ना, तो मैं बहुत सारी खुशियों के साथ तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँगा। मैं तुम्हें मुस्कुराने की बहुत सारी वजह देने वाला हूँ, वो भी हमेशा के लिए। मेरे बच्चे, तुम्हें लगता है कि इस समय मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ, पर मेरे बच्चे विश्वास रखो, जिस तरह मैं आपके जीवन में अच्छे दौर में आपके साथ था और आपको अपनी उपस्थिति दिखा रहा था, वैसे ही मैं तुम्हारे जीवन में बुरे दौर में भी तुम्हारे साथ हूँ। भले मैं बहुत खामोश हूँ और तुम्हें अपनी उपस्थिति नहीं दिखा रहा, लेकिन लगातार तुम्हें देख रहा हूँ। जैसे उस नदी के पार से कछुआ अपने बच्चों को पालता है, मेरा आशीर्वाद भी तुम्हारे साथ है। तुम बुरे दौर से बहुत जल्दी बाहर आ जाओगे। मेरे बच्चे, दुनिया की तरफ कभी ध्यान मत दो, दुनिया वाले कभी साथ नहीं देंगे, वो आपके अच्छे गुण नहीं देखेंगे, लेकिन मैं जानता हूँ कि आप क्या हैं, इसलिए तो मैं आपकी ज़िंदगी में आया हूँ। कभी-कभी मैं अपने भक्तों के बारे में सोचते हुए घंटों बिता देता हूँ, अपने भक्त की मदद करने का हर संभव प्रयास करता हूँ। तुम मुझसे पूछते हो ना कि मेरी मुश्किलें कब ख़त्म होंगी। मैं तुमसे कहना चाहता हूँ मेरे बच्चे कि अब तुम्हारे दुख ख़त्म होंगे। मेरे शब्दों पर विश्वास रखो, अपनी सारी तकलीफ़ें और दर्द मुझे दे दो, उन्हें मेरे चरणों पर छोड़ दो और बदले में मुस्कान और शांति ले लो। मैं हमेशा के लिए तुम्हें खुशियाँ देना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे लिए यहाँ हूँ। आपने थकना नहीं, आगे जाना है मेरे बच्चे, बहुत हिम्मत रखनी है, हिम्मत जुटाओ चलने के लिए, चिंता मत करो, मैंने आपका हाथ थाम रखा है, आप मंजिल तक पहुंच जाओगे। अच्छा, आज मेरे खाने के लिए क्या लेकर आए हो? जल्दी खोलो, मुझे बहुत भूख लगी है। ऐसे मुझे खिलाते रहा करो, मुझे खाने का बहुत शौक़ है। जब मेरे भक्त लाते हैं ना तो मैं बड़े प्यार से खाता हूँ। बस आज इतना ही। अगर आपको बाबा के संदेश अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें, ताकि बाबा के जो भी संदेश हैं वो सब लोगों तक पहुंच पाए। ओम साई राम।